जैसे जो बिज्ञान है, हमारा संकल्प है, किसका लाब पूरी दुनिया को मिले, आत्म निर्भरता के बीजी समंत्र की स्रीलब प्रभुपाद अक्सर चर्चा करते से, उसे भारत ने अपना धे बनाया है और उत दिशामे देश आगे बढ़ रहा है। मैं कई बार जब आत्म निर्भर भारत और मेक इन इंडिया के लक्षों की बात करता हूँ, तो मैं अपने अधिकारियों को, बिजनिसमेन को, इस कौन के हरे कृष्ण मुव्मेंट की सबलता का उदार देता हूँ। हम जब भी किसी दूसरे देश में जाते हैं और वहां जब लोग हरे कृष्ण बोलकर मिलते हैं, तो हमें कितना अपनापन लगता है। कितना गवरों भी होता है, कलपना करिए। यही अपनापन जब हमें मेक इन इंडिया प्रोड़क के लिए मिलेगा, तो हमें कैसा लगेगा। इस कौन से शिक्कर हम इन लक्षों को भी हासिल कर सकते हैं। साथियों, भगवान क्रश्ण ने अर्जुन से कहा था, नहीं ज्ञाने न सद्धुशम पवित्र में ही विद्धते, अर्थात ज्ञान के समान पवित्र कुछ भी नहीं है। ज्ञान को इस सर्वच्चता देने के बाद उन्होंने एक और बात कही थी। मैव मन अधस्तत्व मै बुद्धिम निवेश्य यानि ज्ञान विज्ञान को हासिल करने के बाद अपने मन को, बुद्धी को क्रश्ण में लगा दो, उनकी भक्ति में समर्पित कर दो। ये विश्वास, ये बल भी एक योग है, जिसे गीता के बारवे अध्याय में भक्ति योग कहा गया है। और इस भक्ति योग का सामर्थ है, बहुत बड़ा होता है। भारत का इतिहास भी इसका साक्षी है। जब भारत गुर्यामी के गहरे गर्त में फस गया था, अन्याय अत्याचार और सोशन से पीडित भारत अपने ग्यान और शक्ति पर ध्यान नहीं लगा पा रहा था। तब ये भक्ति ही थी, जिसने भारत की चेतना को जिवन्त रखा, पहचान को अक्षुन न रखा। आज विद्वान इस बात का आकलन करते हैं, कि अगर भक्तिकाल की सामाजी क्रांती न होती, तो भारत न जाने कहां होता, किस स्वरूप में होता, लेकिन उस कठीन समय में चैतन्य महाप्रभु जैसे संतों ने हमारे समाज को भक्ति की भावना से बांदा, उन्होंने विश्वास से आत्मविश्वास का मंत्र दिया, आस्था के भेदभाव, सामाजी उँच नीच, अधिकार अनाधिकार, भक्ति ने इन सब को खत्म करके, शीव और जीव के बीच एक सीधा सम्मंद बना दिया, साथियों, भारत के इतिहास का अध्यन करें, तो आप ये भी पाएंगे, कि भक्ति की इस डोर को थामे रहने के लिए, अलग-अलग कानखन में, रिशी, महर्शी और मनिशी समाज में आते रहें, अवतरित होते रहें, एक समय, अगर स्वामी विवेकन जैसे मनिशी आये, जिन्होंने बेद वेदान को पस्चिम तक पहुँचाया, तो वहीं विश्व को जब भक्ति योग दिक्कों देने की जिम्मेदार आई, तो स्रील प्रफपाद जी और इसकोंडी इस महान कार्य का बिड़ा उठाया, उन्होंने भक्ति वेदान को दुनिया की चेतना से जोड़े का काम किया, ये कोई साधान काम नहीं था, उन्होंने करीब सत्तर साड के उसम्र में इस कौन जैसा वैस्विक मिशन शुरू किया, जब लोग अपने जीवन का दाइरा और सक्रिता कम करने लगते हैं, ये हमारे समाज के लिए और हर व्यक्ति के लिए एक बड़ी प्रेणा है, कई बार हम देखते हैं, लोग कहने लगते हैं कि उम्र हो गई, नहीं तो बहुत कुछ करते हैं, या फिर अभी तो सही उम्र नहीं हैं, ये सब काम करने के लिए, लेकिन प्रभुपाज स्वामी अपने बच्पन से लेकर के पूरे जीवन तक अपने संकल्पों के लिए सक्रिय रहे, प्रभुपाज जी समुद्री जहाद से जब अमेरिका गए, तो वो लगवग खाली जेव थे, उनके पास केवल गीता और स्रिमत भागवत की पूझी थी, रास्ते में उन्हें दो-दो बार हार्ट एटेक आया, यात्रा के दर्वियान, जब वो नियूर्क पहुँचे, तो उनके पास खाने की व्यवस्ता भी नहीं थी, रहने के तो ठिकाना ही नहीं था, लेकिन उसके अगले ग्यारा सालों में दुनिया ने जो कुछ देखा, सुरद्धे अट्रल जी के शब्दों में कहें, तो अट्रल जी ने इनके विशे में कहा था, वो किसी चबतकार से कम नहीं था, आज दुनिया के अलग-अलग देशों में सेंक्रो इसकौन मंदीर है, कितने ही गुरुकुल भारतिय संस्कृति को जिवन्त बनाये हुए है, इसकौन ने दुनिया को बताया है कि भारत के लिए आस्था का मतलब है, उमंग, उत्सा और उल्लास, और मानवता पर विश्वास। आज अक्सर दुनिया के अलग-अलग देशों में लोग भारतिय वेश भुशा में किर्टन करते दिप जाते हैं, कपड़े साधे होते हैं, हाथ में ढोलक, मंजीरा जैसे बाद्य यंत्र होते हैं, हरे कृष्ण का संगीत मय किर्टन होता है, और सब एक आत्मिक शान्ति में जूम रहे होते हैं, लोग देखते हैं तो उन्हें यही लगता है कि शायत कोई उत्सव या आयोजन है, लेकिन हमारी यहां तो यह किर्टन, यह आयोजन जीवन का सहज हिस्सा है, आस्था का यह उल्लास में स्वरूप निरंतर पूरी दुनिया में लोगों को आकर्षित कर करता रहा है, यह आनन्द आज स्ट्रेश से दबे विश्व को नई आशा दे रहा है, साथियों, गीता में भगवान क्रष्ण का कथाने, अद्वेश्टा सर्व भुतानाम बैत्रह, करुण एवच, निर्ममों निरहंकारह, समधुख सुख स्वमी, अर्थात, जो जीव मात्र से प्रेम करता है, उनके लिए करुणा और प्रेम रखता है, किसी से द्वेश नहीं करता, वही भगवान को प्रिय है, यही मंत्रा हजारों सालों से भारत के चिंतन का आधार रहा है, और इस चिंतन को सामाजिक आधार देना का काम हमारे मंदिरों ने किया है, इस कौन मंदिर, आज इसी सेवा परंपरा के आधुनिक केंदर बनकर उबरे हैं,